The Ranveer show clips में आपका स्वागत है। यूट्यूब का एक इकलौता चैनल जहां आपको हर चीज के बारे में नॉलेज मिलेगी।
यूजुअली लोग ऐसा सोचते हैं कि चश्मा हटाने का ऑपरेशन वो लोग करा रहे हैं जो अच्छा दिखना चाहते हैं। सो, ये जो चश्मा हटाने के ऑपरेशन है ना, ये यूजुअली पोर्ट्रे करे जाते हैं एज कॉस्मेटिक सर्जरीज कि इनकी ज़रूरत नहीं है, आप अच्छा दिखना चाहते हो तो करवा लो। But more than that it is a kind of visual rehabilitation for patient. भाई आप ये सोचो कि एक बंदे का तीन चार का भी चश्मा अगर लगा हुआ है तो 24 घंटे उसको चश्मा पहन के रखना है। अगर वो चश्मा नहीं पहनता तो आधा विजन उसका हैंडीकैप हो जाता है। So it is mainly for improving your life, for adding convenience. अब मान लो कोई क्रिकेट खेलना चाहता है, फुटबॉल खेलना चाहता है, स्पोर्ट्स करना चाहता है, नहीं कर सकता चश्मे के साथ।
हम्म।
स्विमिंग करनी है, नहीं कर सकता चश्मे के साथ। So it's a big burden and a hurdle in your life. So it is more for your convenience rather than cosmetic. हाँ, कॉस्मेटिक करा रहे हैं लोग। एंड देन वी सी कि काफ़ी सारे बच्चे जो गवर्नमेंट जॉब्स में जाना चाहते हैं, अब आपको आर्मी में जाना है, पुलिस में जाना है, चश्मा पहन के थोड़ी चोर का पीछा करोगे, you have to fight on the border, चश्मा पहन के तो बर्डन हो गया ना, एक हर्डल हो गया। So all these government jobs, इनमें भी मैंडेटरी है कि आप बिना चश्मे के आओ। So lot of people are getting these procedures done to clear the government jobs also. And just एक नाम का ये सर्जरी है, मतलब क्योंकि हम ऑपरेशन थिएटर में कर रहे हैं, so we call it a surgery, but you know you have gone through it, it is nothing like a surgery. कोई दर्द नहीं है, कोई इंजेक्शन नहीं है, कोई टांका नहीं है, कोई ब्लेड नहीं है, कोई पट्टी नहीं है, कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं है, बस it's a walk in walk out. आए, दस मिनट में ऑपरेशन हो गया, अगले दिन विजन क्लियर हो गई, दो दिन बाद अपने काम पे लग जाओ।
हम्म।
तो इसमें क्या हुआ, like we were discussing about SMILE, तो ये जो चश्मा हटाने की टेक्नोलॉजीज है ना, they are about thirty years old now. तो तीस पैंतीस साल का हमारे पास एक्सपीरियंस एंड डाटा भी है, and it is being refined over the time. जैसे आईफोन इलेवन के बाद ट्वेल्व आ गया, होंडा सिटी का फेस लिफ्ट आ गया, नया मॉडल आ गया। तो जो पहले ऑपरेशन आया था that was something LASIK. LASIK stands for laser assisted in situ keratomileusis. Basically laser का यूज कर रहे हैं चश्मा हटाने के लिए। तो पहले लेसिक नाम का प्रोसीजर आया, लेसिक के बाद स्माइल आया, we did smile. उसके बाद हमारा कॉन्ट्यूरा करके आया, और अब जो लेटेस्ट आ गया that is by the name of SILK.
Silk.
या तो SILK stands for smooth incision lenticule keratomileusis. It is an advancement of the SMILE procedure only. And basically ना, ये जब नए नए प्रोसीजर्स आते हैं तो इसमें क्या हो जाता है कि टाइम के साथ द टेक्नोलॉजी इज बीइंग रिफाइंड, तो क्वालिटी बेटर हो रही है। So what the vision quality that you get with SMILE and LASIK, उनसे बेटर क्वालिटी कॉन्ट्यूरा सिल्क में मिल जाती है। अब the recovery is becoming almost instant. So we say आज ऑपरेशन का सोचो, कल करा लो, परसों से अपने काम पे लग जाओ। And safety is being increased over the time. So now we say कि कॉम्प्लिकेशंस का चांसेस जो हैं दे आर जीरो.
मैं बस ये कहना चाहूंगा ऑडियंस को कि लिटरली ऑलमोस्ट पेन फील ही नहीं होता, बट साइकोलॉजिकली थोड़ा सा स्कैरी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, आपको बस खुद के दिमाग को कॉन्कर करना है सर्जरी के लिए।
It is the fear of that word, मेरा सर्जरी होने वाला है, मेरा ऑपरेशन होने वाला है, वो भी आँख में ऑपरेशन हो रहा है, इतना डेलिकेट टिश्यू, तो वो फियर ऑफ सर्जरी है।
हम्म।
लेकिन कुछ करना थोड़ी है, लेजर ऐसे भी सर्जरीज हैं जो लेजर टच भी नहीं करते आँख को, बस लेजर डाल दिया और चश्मा हट गया।
हाँ, आई थिंक इन सर्जरीज को लेकर ना लोग डरते हैं उस मशीन की साइज को देखकर कि यार ये पूरी मशीन मेरे आँखों पर बैठेगी <laughs> और आवाज आती है उस मशीन से, बट एक्चुअली कुछ फील नहीं होता।
इतनी बड़ी मशीन, इतनी सी आँख, नहीं होता।
एट द मोस्ट पता क्या फील हो रहा था मुझे कि बस कुछ आँखों के साथ हो रहा है और साइकोलॉजिकली मुझे बस शांत रहना था।
या
uh, उस सुबह मैंने अच्छी सी मेडिटेशन करी, सर्जरी के लिए गया, कुछ फील नहीं हुआ।
हम्म,
एंड लिटरली जब आप दो तीन दिन बाद उठते हो सुबह और आपको दुनिया दिखती है चश्मों के बिना, बहुत अच्छी फीलिंग होती है कि आपको डिस्टेंस वाली चीजें इन फोकस दिख रही है।
it's magical, it's magical experience.
It's probably one of the best feelings I had in my life कि चौदह साल के चश्मों के बाद ये हुआ।
And the या and the beauty is that it is instant, it's magical. आज करा, कल हट गया आपका, एंड परसों you are back to full fledged. That is the beauty of the advance procedures.
जब हम प्रोसीजर्स की बात कर रहे हैं, ऑडियंस के लिए हमेशा मैं कॉस्ट के बारे में भी पूछता हूँ, कॉस्ट बता दो सर।
हाँ, कॉज बताएँगे। यूजुअली क्या होता है, the only issue with these surgeries are कि जब भी किसी पेशेंट को ये ऑपरेशन कराना है तो यूजुअली उसको अपनी पॉकेट से खर्च करना पड़ता है। क्या होता है, जैसे हमारे कुछ गवर्नमेंट पैनल्स हैं, C G H S, E C H S, these panels don't cover these surgeries. वो कहते हैं ये तो कॉस्मेटिक है जी, इंसान अच्छा दिखने के लिए करा रहा है तो हम लोग कवर नहीं करेंगे। आयुष्मान भारत है, गोल्डन कार्ड, वो भी कवर नहीं करता, इसे कॉस्मेटिक है। इंश्योरेंसेज हैं, वो भी यूजली कवर नहीं करती। वो कहते हैं चलो हाई नंबर होगा, सात आठ का नंबर है तो कवर कर देंगे, छोटे नंबर तो आप कॉस्मेटिक के लिए करा रहे हो। तो यूजुअली पेशेंट को अपनी पॉकेट से खुद पे करना पड़ता है। हाँ, these प्राइवेट हॉस्पिटल जैसे हम लोग भी हैं, we give E M I services, लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, एम्स को अगर हम छोड़ दें तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ये अवेलेबल ही नहीं है। So because the burden comes on the patient, so this is a very sensitive matter कि इनकी कॉस्ट कितनी है। देखो, पुरानी टेक्नोलॉजीज जो लेसिक वगैरह हैं वो तो बीस पच्चीस हज़ार में हो जाता है, बट ये जो एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं, कॉन्ट्यूरा हो गया, सिल्क हो गया, इन सब की कॉस्ट करीब एक से लेके एक बीस, मतलब एक लाख के करीब आपकी पड़ जाती है। तो यू एक्सपेक्ट कि एक लाख का खर्चा तो आएगा ही आएगा अगर चश्मे का नंबर हटवाना है।
मैक्स 1.2।
Max 1.2, 1.3 depending on the doctor, on the location of the hospital. अब you get it done in Mumbai और दिल्ली, थोड़ा सा ज़्यादा होगा।
मेरा मानना यह है कि ये एक बॉडी ऑल्टरेशन है और आपको कॉस्ट के बारे में सोचना नहीं चाहिए, बल्कि ये सोचना चाहिए कि आप कौन से डॉक्टर के पास जा रहे हो।
एब्सोल्युटली नॉट। भाई अगर दस बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देके आप बेटर क्वालिटी विजन ले सकते हो, बेटर सेफ्टी ले सकते हो, तो why not.
और अगर अभी अफोर्ड नहीं कर सकते तो रुको कुछ साल, अ, पैसों को इकट्ठा करो, क्योंकि ये एक बहुत बढ़िया सेल्फ इन्वेस्टमेंट होती है according to me.
And in the long run You are spending more money on glasses and contact lenses compared to these laser procedures.
Glasses, correct.
And it is permanent. That is the beauty of it.
Also मैं फिर भी ये कहना चाहूँगा कि वो जो फीलिंग जनरेट हुई मेरे दिमाग में, दिल में ऑपरेशन के बाद, there is nothing that has matched it in my life.
Yeah.
बहुत क्रेजी फीलिंग होती है जब आप पूल में जाते हो चश्मों के बिना, आपको सब दिखता है, आप पानी के अंदर जा सकते हो, you can see things.
Yeah. Yeah.
That feeling is unmatchable. आपको लगेगा कि आपका बचपन लौट गया।
Right. So you would agree with me, na? It is less of cosmetic, more for convenience, comfort and visual rehabilitation.
या Even more so क्योंकि मैं मीडिया प्रोफेशनल, तो मेरे लाइफ में और भी इम्पैक्ट हुआ है।
Yeah. As professional, you need that.
हाँ, a lot. Like it's been the best medical decision of my life.
Yeah.
That's what I will definitely say. Uh, ताकि लोग ज़्यादा समझे इस सर्जरी के बारे में, एग्जैक्टली सर्जरी की बायोलॉजी के बारे में बताओ कि हो रहा क्या है इन सर्जरीज में, लेज़र यूज क्यों होता है इसमें।
See, let us understand कि ये जो लेजर्स हैं, ये चश्मा हटा कैसे रहे हैं, राइट?
हम्म,
तो ये जो सारे लेजर्स हैं, ये हम लोग करते हैं हमारी आँखों का जो काला हिस्सा होता है, जिसको हम कॉर्निया कहते हैं, काली पुतली कहते हैं, आंख का शीशा कहते हैं, उस पे करा जाता है।
मतलब जो कलर्ड हिस्सा होता है।
नहीं, वो आपको अभी सामने से तो काला लग रहा है, लेकिन it is a transparent structure, इसको कॉर्निया कहते हैं हम। तो हमारी आगे ना आँखों के ये जो काला हिस्सा है ना, दिस इज नॉट काला, काला आ रहा है हमारी आँख में एक आयरिस है, उसका कलर है। तो आप देखो किसी का काला है, किसी का भूरा है, किसी का ग्रे है, किसी का ब्लू होता है, किसी का ग्रीन होता है। तो that is the colour of iris.
हम्म,
ये जो है उसके आगे वाला हिस्सा है जिसको कॉर्निया या काली पुतली आंख का शीशा कहते हैं। That is a transparent structure. तो ये सारे प्रोसीजर्स हमारे कॉर्निया पे हो रहे हैं। And what we are doing is कि कॉर्निया का एक कर्वेचर है, उस कर्वेचर को हम इस तरह से चेंज कर देते हैं कि चश्मे का नंबर ठीक हो जाता है, राइट। तो अब इसको करने के लिए अलग-अलग लेजर्स हैं। जो कॉन्ट्यूरा है और वो लेसिक है, ये एक तरह से सिमिलर तरीके से काम करते हैं, जहाँ पे हम लेजर से थोड़ा टिश्यू को बर्न करके कर्व करते हैं।
एक minute, can we take one step back कि जिन लोगों के चश्मे होते हैं एक्चुअली उनके कॉर्निया में लफड़ा क्या है?
नहीं, कॉर्निया में कोई लफड़ा नहीं है।
ओके,
जिनके चश्मे का नंबर है उनकी आंख का साइज लंबा है, like I told you starting में।
got it. Hmm,
तो अब क्या हो रहा है, आंख का साइज लंबा है तो आंख में जो लाइट आ रही है वो पर्दे से पहले फोकस हो गई, क्योंकि पर्दा तो पीछे हो गया।
got it. Hmm,
अब आपको आंख के स्ट्रक्चर में इस तरह का चेंज करना है कि ये जो फोकस यहाँ पे रह गया ये उठ के यहाँ पे आ जाए।
hmm,
How do you do that? कि जो आँखों का सामने वाला स्ट्रक्चर है उसके कर्वेचर को थोड़ा मॉडिफाई कर दिया।
ये आँखों का जुगाड़ कर रहे हैं इन सम वेज।
हाँ, जुगाड़ करे, लेकिन बहुत ही तरीके से जुगाड़ कर रहे हैं ताकि पूरी लाइफ को टेंशन ना हो।
हाँ, हाँ, मतलब सेफ बायोलॉजिकल जुगाड़ है ये कि आपकी, आपके कैमरे का फोकस मैकेनिज्म थोड़ा सा खराब हो गया, इसलिए आपको चश्मों की जरूरत होती है।
या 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 हाँ,
और यहाँ जो आपका लेंस फिल्टर है उस फिल्टर को मैनिपुलेट करके बायोलॉजिकली सेफली आप अपने फोकस मैकेनिज्म को फिक्स कर
या under full computer control, artificial intelligence software control, इतना रिफाइंड तरीके से हम उसको मोल्ड कर देते हैं कि ये चश्मे का नंबर हट जाता है। अब इसको करने के लिए there are different kinds of lasers. तो जो लेसिक एंड कॉन्ट्यूरा वाले लेजर हैं, they are burning lasers. Burning में मतलब ले मैन लैंग्वेज बर्निंग है, अब्लेशन कहते हैं उसको। तो हम जो टिश्यू को थोड़ा सा बर्न करके या अब्लेट करके कर्व को चेंज कर देते हैं। और जो स्माइल टेक्नोलॉजी है जिसका एडवांस वर्जन सिल्क आ गया, that is a cutting laser. तो उसमें हम आंख के अंदर एक थोड़ा सा टिश्यू का पीस काट के निकाल देते हैं। Sounds very scary but it's, it's a piece of cake, happens in 1 minute and next चश्मा हट जाता है।
पेनलेस होता है।
Painless, no pain, no injection, no stitch, no blade, no bandage, no flap, no hospital, walk in walk out.
हम्म।
आए 10 मिनट में बाहर चले गया, कल चश्मा हट गया, परसों से अपने काम पे लगो।
वुड यू से कि एज एन आई सर्जन आपका एक जॉब ये भी रहता है कि आपके पेशेंट को आपको शांत रखना?
आ, ये सबसे बड़ा जॉब है। <laughs> देखिए क्या होता है कि व्हेन यू आर ऑपरेटिंग, जितना पेशेंट रिलैक्स रहेगा उतना वो सर्जन की बात को फॉलो कर पाएगा। So when we are doing your surgery, हम लोग चाहते हैं कि आपकी आंखों की मूवमेंट कम से कम हो। So we ask you to look a light on top. हाँ, थोड़ा बहुत मूवमेंट हो जाए, machine is calibrated in a way कि वो ट्रैक कर लेती है, बट एक्सेसिव मूवमेंट होगा तो sometimes the results can vary, half a diopter here and there. So then we have to do some touch up procedures, उसको थोड़ा सा फाइन ट्यून करना पड़ता है। But if you are nice and relaxed, आराम से आप सर्जरी करा रहे हो, डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन सुन रहे हो, तो 99.99% में तो कुछ नहीं होता, इट इज फॉरएवर।
कभी आपको एक मुश्किल पेशेंट मिला है जो बहुत चिल्ला रहा था?
बहुत सारे मुश्किल पेशेंट्स मिले हैं, कई पेशेंट तो ऐसे ही मिलता है डॉक्टर साहब हम करा ही नहीं सकते, आप हमें बेहोश करके कर दो, but the, the scare of surgery is so much कि people tend to get very panicky at times.
कभी बेहोश किया है किसी को?
फिर बहुत सारे को बेहोश किया है। फिर माहौल ऐसा है ना, आप हॉस्पिटल में आ रहे हो, although we try to make it a different environment, थोड़े फ्रैग्रेंस लगाई हुई है, नाइस, uh, ह्यूमरस और maybe you know feel good, uh, content on the TV, but जब आप ऑपरेशन थिएटर में जाते हो, the word operation is a scare in itself, specially आंखों में ऑपरेशन हो रहा है, तो there are people who will panic.
है,
कुछ लोगों को पैनिक से बचाने के लिए थोड़ा सा एंटी एंजाइटी टैबलेट्स दे देते हैं, बट अगर ज़्यादा ओवरली पैनिक हो रहा है तो वी हैव दिस फैसिलिटी कि सिडेट कर दिया या बेहोश ही कर दिया, तो पेशेंट को पता नहीं चलता कि ऑपरेशन कब हो गया।
पर एक बेहोश पेशेंट के आई को आप ऑपरेट कर सकते हो?
हाँ, उसको पकड़े करना पड़ता है। Then there is a different way to do it.
क्या वे होती है?
भाई अगर कोई पेशेंट कॉन्शियस है तो वो तो आपकी इंस्ट्रक्शंस को सुन रहा है ना, so he can look at the light, he can keep his eye straight. अब मान लो कोई बेहोश हो गया तो उसकी तो आईज अब रोल्ड अप है ना, so then there are specific instruments, kind of white white.
हम्म, मतलब अंडरटेकर की तरह। ओके।
सो उसमें कुछ स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं, मतलब you can then hold the eye and operate because you still need that stability for the laser to work properly.
आपके लिए मुश्किल होता है ये? Is it annoying?
अब तो इतने ऑपरेशन कर लिए, इतने ऑपरेशन कर लिए, इतने ऑपरेशन कर रहे हैं, तो अब तो स्पाइनल लेवल पे ऑपरेशन होते हैं।
आईज के?
भाई you have done so many thousands and thousand lakhs of surgeries, so now it is इतनी प्रैक्टिस हो गई है that you are almost operating at a spinal level.
Oh okay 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 वैसे।
And the staff is trained, it's a routine job for them. So 99% तो हम बट आराम से कर देते हैं। कभी कभार एक आध पेशेंट में कुछ इश्यू आता है जहाँ पे we have to put our mind कि इसको कैसे करना है, ठीक करना है, so that is part of life.
और इशू यही है कि पेशेंट की फट जाती है वहाँ।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फट जाती है <laughs>
That's the main issue, right? क्योंकि पता है, ओके, मैं खुद का पर्सपेक्टिव समझाता हूँ। आपको एक लाइट दिखती है उस लेजर के अंदर, आपको बस वहाँ देखना और डॉक्टर की बातें सुननी है, खुद, हाँ, खुद के बॉडी और मन को हल्के से शांत रखना है।
और हो जाएगा।
मैं, मुझे याद है, मैं ना मेरे सारे फेवरेट क्रिकेटर्स का नाम याद रख रहा था कि हाँ 2003 की वर्ल्ड कप टीम ये थी, और डॉक्टर सर्जरी करते जा रहे।
नहीं, I think we are giving over emphasis on the panic part. मतलब 99.99% तो स्मूथली हो जाता है ना। वंस इन अ वाइल कोई आ जाता है जो बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहा है, उसको थोड़ा सा डेट वेडेट करके करना पड़ता है, बट रूटीन अफेयर में नहीं ऐसा होता।
हम्म।
स्पेशली मैं क्या कर रहा हूँ, मतलब मैं थोड़ा बहुत वीडियोस यूट्यूब पे डाले हैं, so people are kind of prepared in the mind कि अच्छा इस तरह से ऑपरेशन होगा। Then we try to show them some videos before the surgery कि भाई देखो इस इस तरह से आपको फॉलो करना है, तो कंफर्टेबल हो जाता है मतलब।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।